जब मैं 10th पास हुई तो मेरे पापा का सपना था कि मैंने डॉक्टर बनना चाहिए मैंने और मुझे भी डॉक्टर ही बनना था पर जिस दिन में मेरे होस्टल को पापा मुझे छोड़ने आये उसी दिन जब मेरे होस्टल पर आये वहाँ पर होस्टल में उनको अर्टेक आया और उसी दिन वहाँ पर या उरंगाबाद में वो एक्सपायर हुए जब मैंने डिसाड किया कि मुझे कॉमर्स करना है तो कोई मेरा साथ नहीं दे रहा था सिफ मेरी माँ थी इसने मुझे बोला कि तुझे जो करना है तुझे कर में तेरे साथ में हूँ इकोनोमिकल कंडिशन भी बहुत खराब है वो पिकोफाल करके मुझे पढ़ाती है इसलिए आप उस पर ठान देना पड़ेगा और सिये बन के ही उतरवेश जा पड़ेगा आप बहुत लोग के लिए मिसाल हो आप जब रो रही हो पुरा क्राउड आपके साथ में रो रहा है आप जानती हो आपकी स्टोरी इतनी लोग को एटाच हो रही है लोग ये मैसूस कर पा रहे है कि सच में कितना एक आप एक आदर्श महिला हो जहां पे आपने समाज को बहुत बड़ा पार्ट बढ़ा रही हो कि जिंदगी में अगर आप चाहती तो आपके बेटी को बिकॉम करा के शादी करवा देती पर आपने ये रास्ता आसानी का नहीं चुना कथिन रास्ता आपने चुना है जहां पे पैसे कमाने का जिम्मा आपके उपर है उसमें सी एक डिफिकल्ट कोर्स है और उसमें आपने अपने बेटी को भीजा है बेटा आपके जिम्मेदारी बहुत बढ़ रही है और आपको अपनी माँ का सपना बहुत पुरा करना बेटा बहुत मुश्किल से हैं मैं नहीं जानता ज्यादा पर बहुत मुश्किलों से आपको रखा जा रहा हुगा इतनी बात जरूर जानता हूँ मैं एक बाद तालिय बजा दीजे इनके लिए क्या बाद इस उपर